I analyze style में आप सबका स्वागत है आज का वीडियो most requested वीडियो है हमारे चानल का हमारे पास बहुत सारे सबस्क्राइब उसकी request आ रही थी mails पे, comments पे, facebook messenger पे कि वो alphabet सीखना चाते हैं sweaters पे तो आज हम आपको इस वीडियो में A से लेके E तक alphabet सिखाएंगे आज का वीडियो part 1 है अगर आप इसके और parts भी चाते हैं further alphabet सीखना चाते हैं तो please हमें इस वीडियो को like और comment करके बताएं अगर हमें अच्छा response मिलेगा तो हम पूरा Z तक letters को post कर देंगे आज का design हमने आपको 15 फंदों पे डालके दिखाया है हमारे पास बहुत सारे subscribers की messages थे जिसने वो चाहते थे कि हम उन्हें सरदार जी लखना सिखाएं मैतरी, रागव, welcome, congratulations इस टाइप की चीज़े सिखाएं तो अब हमने आपको इस वीडियो में letters बता दिये हैं अब आप इन letters के मदद से जो भी word चाहें वो बना सकते हैं आगे बढ़ने से पहले एक बात का ध्यान दे अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे और आप इस तरह आके और वीडियो आके देखना चाहते हो तो हमें please नीचे comment करके जरूर बताएं अब हम चलते हैं सीधा tutorial पे पहली सिलाई हमने सीधी बनी है सीधी देखने के लिए आप स्क्रीन को देखिए राइट से लेफ्ट की तरफ इस सिलाई में हमने 3 वाइट, 2 पिंक, 4 वाइट, 2 पिंक और 4 वाइट बने हैं अब हम आते हैं दूसरी उल्टी सिलाई पर उल्टी सिलाई देखने के लिए आप स्क्रीन को देखिए लेफ्ट से राइट की तरफ इसमें हमने 4 वाइट, 2 पिंक, 4 वाइट, 2 पिंक और 3 वाइट बने हैं अब आगे 3 और 4 वाइट आपको पहली सिलाई के जैसे बनानी होगी 8 वी दूसरी के जैसे और 9 वी वापस पहली के जैसे 9 सिलाई कम्प्लीट होने के बाद इसका लोग इस तरह से आ रहा है अब हम आते हैं 10 वी उल्टी सिलाई पर इस सिलाई में पाच वाइट, दो पिंक, दो वाइट, दो पिंक और चार वाइट बुने है अब हम आते हैं ग्यारवी सीधी सिलाई इस सिलाई में पाच वाइट, चार पिंक और छे वाइट बुने है अब हम आते हैं बारवी आखरी सिलाई पर बारवी उल्टी सिलाई में हमने 7 फंदे वाइट, 2 पिंक और 6 वाइट बुने हैं इस तरह से हमारी 12 सिलाई में जाके अल्फबिट A ओवर होता है अब हम आते हैं अल्फबिट B पर अल्फबिट B की पहली सिलाई हमने उल्टी बुनी है इस सिलाई में हमने चार वाइट, छे पोपल और पाच वाइट बुने हैं। इस सिलाई में हमने चार वाइट, दो पोपल, तीन वाइट, तीन पोपल और तीन वाइट बुने हैं। इस सिलाई में हमने चार वाइट, दो पोपल, तीन वाइट बुने हैं। अब हम आते हैं 11 वी उल्टी सिलाई पर, इस सिलाई में हमने चार वाइट, साथ पोपल और चार वाइट बुने हैं। इस सिलाई को कम्प्लीट करके हम आते हैं 12 वी उल्टी सिलाई पर, इस में हमने 5 वाइट, छे पोपल और चार वाइट बुने हैं। इस सिलाई में हमने 4 वाइट, 2 औरेंज, 4 वाइट, 2 औरेंज और 3 वाइट बुने हैं। अब हम आते हैं 4 सिलाई पर, इस सिलाई में हमने 9 वाइट, 2 औरेंज और 4 वाइट बुने हैं। इस सिलाई को ध्यान से देख लीजे क्योंकि आगे आपको इस सिलाई के जैसे पाचवी सिलाई से लेके नवी सिलाई तक बुढ़ना होगा। और 9 लाइने कम्प्लीट होने के बाद आप इस डिजाइन का फाइनल लुक देख सकते हो इस तरह से आ रहा है। नौ सिलाई कम्प्लीट करके हम आते हैं दसवी सीधी सिलाई पर। इस सिलाई में हमने तीन वाइट, दो ओरेंज, चार वाइट, दो ओरेंज और चार वाइट बुने हैं। इस सिलाई में हमने 5 वाइट, 4 ओरेंज और 6 वाइट बुने हैं। 12 सिलाई में जाके हमारा अल्फबिट C ओवर हो जाता है। A, B, C, तीनों लेटर्स हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। इनका फाइनल लुक आप देख सकते हो इस तरह से आ रहा है। अब हम बढ़ते हैं अल्फबिट D की तरफ। पहली सिलाई हमने उल्टी बुनी है, इस सिलाई में हमने 4 वाइट, 6 ग्रीन और 5 वाइट बुने हैं। अब हमाते हैं दूसरी सीधी सिलाई की तरफ। लीजे क्योंकि इस सिलाई के जैसे आगे आपको पाचवी सिलाई से लेके नवी सिलाई तक बुननी होगी, इसके बाद दसवी सिलाई आपको तीसवी सिलाई के जैसे बुननी होगी, दस सिलाई कम्प्लीट करने के बाद हम आते हैं ग्यारवी उल्टी सिलाई पर, इस सिलाई में हमने चार वाइट, दो ग्रीन, तीन वाइट, तीन ग्रीन और तीन वाइट बुने हैं, अब हम आते हैं बारवी सीधी सिलाई पर, इस सिलाई में हमने चार वाइट, साथ ग्रीन और चार वाइट बुने हैं, इस सिलाई को कंप्लीट करके हम आते हैं आकरी सिलाई, तेरव इकी पहली सिलाई हमने सीधी बुनी है, इस सिलाई में हमने 3 वाइट, 8 रेड और 4 वाइट बुने हैं, दूसरी सिलाई हमने 9 वाइट, 2 रेड और 4 वाइट बुने हैं, इस सिलाई को धान से देख लीजे, क्योंकि इस सिलाई के जैसे आगे आपको 4 और 5 वी सिलाई भी बनान अब हम आते हैं छटी उल्टी सिलाई पर इसमें हमने 4 वाइट, 5 रेड और 6 वाइट बुने है सातवी सिलाई आपको छटी सिलाई के जैसे बनानी होगी अब हम आते हैं आठवी उल्टी सिलाई पर इस सिलाई में हमने 4 वाइट, 2 रेड और 9 वाइट बुने है इस सिलाई को ध्यान से देख लीजे क्योंकि आगे आपको इस सिलाई के जैसे नवी सिलाई और दसवी सिलाई भी बनानी होगी ग्यारवी सीधी सिलाई में हमने तीन वाइट, आठ रेड और चार वाइट बुने हैं 11 वी सिलाई को complete करके हम आते हैं आकरी सिलाई 12 उल्टी सिलाई की तरफ इस सिलाई में हमने 4 वाइड, 8 रेड और 3 वाइड बुने हैं इस तरह से 12 सिलाई में जाके हमारा alphabet E over होता है और हमारा आज का वीडियो भी यही पे over होता है I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेर करें, कमेंट करें और अगर चैनल को फॉर्स ताइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें Thank you so much for watching, stay tuned and bye